सल्मान खान के फैंस अब भूल जाएं कि उनकी शादी कट्रीना कैव से होगी सल्मान की फैंस को ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि उनकी शादी यूलिया वेंतूर से नहीं होने वाली जैकलीन हो या फिर दूसरी और एक्ट्रेस ये फैंस को मनना पड़ेगा कि सल्मान अब किसी से शादी नहीं करेंगे बलकि वो कुआरे ही रहेंगे दरसल सल्मान खान खुद ऐसा बयान दिया है जो सी बात पर मोहर लगाता है मुंबई मिरर से बाचीत के दौरान सल्मान से वेडिंग प्लान को लेकर सवाल पूचे गए इसी दौरान सल्मान ने जवाब दिया अगर शादी होनी होगी तो होगी शायद एक रात में ही मेरी शादी हो जाए मैं एक दिन उठूं और सोचूं कि अब तो शादी हो गई है जेलो से जाहर है इस बयान के जरीए सल्मान ने ये फुक्ता कर दिया कि उनके लिए शादी छोटी बात रही है मगर आप बोखुद इंटेस्टेड नहीं है यूलिय वेंतूर के साथ चल ही गोसिप पर भी उन्होंने अंसर किया है सल्मान ने इसे अफ़वा बताती हुए कहा ये मीडिया में अफ़वा उड़ी है लेकिन ऐसा नहीं है अगर मैं सगाई भी करता हूँ ये शादी भी करता हूँ तो इस बारे में खुद इसकी जानकारी दूँगा मेरे लिए ये गर्व की बात होगी मैं थोड़े ही चुप रहूँगा सल्मान खान से इस इंट्रिवू में कटीना कैट से जोड़ा सबाल तो नहीं पूछा गया मगर उनोंने उन लोगों को लपेटे में लिया जो अपनी परसरल लाइफ को छिपाते रहे हैं सल्मान ने खुले तोर पर कहा मैं उन इस्टार्स के तरह नहीं जो इन बातों को छिपाकर रखे ये सोच कर कि मेरी फैन फॉलाइंग कम हो जाएगी मैं अच्छे से जानता हूँ कि पूरी दुनिया मेरे लिए खुश होगी सल्मान का ये जवाग इसलिए माइने रखता है क्योंकि उनकी उम्र लगातार बढ़ रही है और वो खुद इंडिकेशन दे चुके हैं कि शादी के लावा उनकी बहुत लाइफ है गौर करने वाली वातिया है कि यूलिया वेंतूर ने बॉलिवुड हंगामा को एक इंट्रिवू दिया जहां उनसे ऐसे ही सवाल किये गई यूलिया ने इस दौरान कहा था कि हर इंट्रिवू में मेरे से यही सवाल पूछा जाता है मुझे लगता है कि ये पूचना वेकार है दो लोग एक दूसरे के लिए कैसा मैसूस करते हैं ये ज़्यादा मैने रखता है यहां तक कि मेरे माता पिदा तक मेरे से यही पूचने लगे थे तुम कब शादी कर रही हो एरहाल सल्मान खान का जवाब उनके फैंस को पसंद आ सकता है मगर एक बार फिर उनकी शादी की हसरता दूरी रह गई काटरीना कैप से भी उनकी शादी होने के चांस अब बिल्कुल नहीं रह गई है खुद कैट अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुकी है और 2008 में जिस तरह उनकी शादी की चर्चा जोरू पर थी उससे अब दोनों ही सितारों ने खत्म कर दिया है ऐसे में बहुत मुम्किन है कि सल्मान आज इवन कुआरे रहेंगे और जिस तरह उन्होंने दूसरों की हेल्प का स्टेप उठाया है उसे कंटिन्यू करेंगे यानि काटीना कैफ सल्मान की दोस्त भर रहेंगी जैकलिन फननाडेस सल्मान की गुड़ बुक में रहेंगी यूलिया भी उनकी क्लोज फ्रेंड बनकर रह जाएंगी दोस्तों क्या आपको भी ऐसा लगता है कि सल्मान खान अब शादी नहीं करेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं